बेनकाब चेहरे हैं, दाग बड़े गहरे हैं, तिलिस्म टूट जाता है, झूठ भय खाता है, काल के कपाल पर लिखता मिटाता नया गाता हूँ। नमस्कार, मैं जनवक्ता श्री ओम गौतम। ये कविता तो अटल बिहारी जी की है, अटल जी की है, लेकिन मैंने एक शब्द इसमें बदला है और बदला इसलिए है कि ये जो तिलिस्म टूट रहे हैं, जो बेनकाब हो रहे चेहरे, जो दाग उनके दिखते हुए जनता के सामने आ रहे हैं, उसके बावजूद उन लोगों को शर्म नहीं आती है। वो झूठ पर झूठ फैलाने में लगे हुए हैं और दूसरी तरफ कुछ लोग हैं वो सच का झंडा उठाए हुए हैं। जिस तरीके से किसान आंदोलन के नाम पर पिछले एक महीने से ज़्यादा समय से गतिरोध चल रहा है और उसी बीच कुछ लोग हैं कि इस किसान आंदोलन में अपनी ही कही हुई पाँच साल पुरानी बातों को भूलकर एक नए तरीके की परिभाषा करने की सोच रहे हैं, देश में उपद्रव कराने की सोच रहे हैं, देश के लोगों को भड़काने की सोच रहे हैं और दावा तो ये करते हैं कि वो सूचनाओं का प्रसार करते हैं, लेकिन वास्तव में वो प्रपंच का प्रचार कर रहे हैं और प्रपंच के प्रचार के दौरान ही वो कुछ ऐसी बातें कह जा रहे हैं जो उनके ऊपर उल्टी पड़ती हुई नजर आ रही हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ NDTV जैसे चैनलों की या फिर रवीश कुमार टाइप के बकैत लोगों की, जो अपनी ही कही हुई पुरानी बातों को भूलकर अब कुछ इंडस्ट्रियलिस्ट को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं या लोगों को उनके खिलाफ भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। जिस तरीके से अंबानी अदानी के खिलाफ इस पूरे के पूरे किसान आंदोलन के दौरान एक अलग तरीके का जहर बोने की कोशिश की गई और बाद में उसमें पतंजलि के मालिक रामदेव को भी शामिल कर लिया गया। वजह यह है कि अब ये लोग कह रहे हैं कि इन्हीं लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कृषि कानूनों में बदलाव किए हैं, लेकिन इन कृषि कानूनों को मैंने कई बार पढ़ा और पढ़ने के बाद मैं समझ नहीं पाया कि उनकी कौन सी धारा, कौन सा सेक्शन, कौन सा उप धारा ऐसी थी जो कि अदानी, अंबानी या रामदेव को फायदा पहुंचाने वाली थी। उन तीनों कानूनों की सारी भाषाओं में किसानों के फायदे की बात की गई है, लेकिन रवीश टाइप के लोग, NDTV जैसे जो चैनल हैं, वो यहाँ पर अलग ही तरीके की बात करके लोगों को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। और रवीश पांडे की ही भाषा में कहें तो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी भी इसमें बड़ा योगदान दे रही है, लेकिन वो वाली व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी नहीं जिसको गालियां देते हैं रवीश कुमार, गोदी मीडिया का एक हिस्सा बताते हैं, बल्कि वो व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी जिसके लिए फ्री वाईफाई देने के लिए Delhi का नगर मुख्यमंत्री और उसका नायब पहुंचे थे किसानों के बीच राजनीति चमकाने के लिए। NDTV Mukesh ambani को अवार्ड देता है और अवार्ड देने के साथ साथ उसके सामने जिस तरीके से चाटुकर्तापूर्ण जो NDTV का मालिक है वो बिसता है या उसके पत्रकार बिसते हैं, वो सबने देखा था। लेकिन वही NDTV ये दिखाने की कोशिश कर रहा है कि Jio के टावर को जिस तरीके से निशाना बनाया जा रहा है, ये रोष है किसानों का उन उद्योगपतियों के प्रति जो कि शोषक होने का प्रतीक है। यहाँ पर यह भी बहुत ज़्यादा उल्लेख करना ज़रूरी है कि 1500 से ज़्यादा टावर्स को पंजाब में इसलिए निशाना बना दिया गया क्योंकि उन पर Jio के एंटीना लगे थे, उनकी बिजली काट दी गई, उनको तोड़फोड़ की गई और तो और शर्मनाक तरीके से उनके जनरेटर भी चुरा लिए गए और एक जनरेटर को तो ये जो किसानों के सूरमा थे ये उठाकर एक गुरुद्वारे में दान भी कराए। हालांकि बाद में गुरुद्वारे ने उसका क्या किया, वापस कर दिया या नहीं किया, ये तो बाद में पता चला, लेकिन जिस तरीके से निर्लज्जता के साथ बे-, और ब-, बेशर्मी के साथ ये सब कृत्य किया गया, उसका वीडियो बनाया गया और उस वीडियो को वायरल भी किया गया, ये निश्चित तौर पर किसी भी तरीके से पंजाब की जो संस्कृति है उसके अनुरूप नहीं था। दसों गुरुओं ने जो शिक्षाएं दी थी उसके भी अनुरूप नहीं था, क्योंकि जिस तरीके से गुरुद्वारे में ले जाकर ये जनरेटर खड़ा किया गया वो बेहद शर्मनाक था। गुरुद्वारा भक्ति का प्रतीक होता है और जनता द्वारा जो गुरुओं के प्रति या ईश्वर के प्रति अपनी आस्था है उसके दान का प्रतीक होता है और वहाँ भूखे खाना खाते हैं। इसको लेकर Mukesh ambani की तरफ से, रिलायंस की तरफ से पंजाब के मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखा गया और बाद में पंजाब के मुख्यमंत्री ने ऐलान किया कि जो लोग इस तरीके की तोड़फोड़ या गुंडागर्दी कर रहे हैं, उपद्रव कर रहे हैं, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और इसके लिए सभी जो पुलिस के अधिकारी हैं जिलों के, उनको निर्देश दे दिए गए हैं। इसको लेकर रिलायंस ने कहा कि ये जो इस तरीके की गुंडागर्दी है, ये जो अराजकता है, ये सीधे तौर पर देश के आर्थिक हितों के खिलाफ है और किसी भी उद्योगपति को अगर इस तरीके से निशाना बनाया जाएगा तो निश्चित तौर पर इसका असर जनजीवन पर भी पड़ेगा। जनजीवन पर इसका असर होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ज़्यादातर जो टावर लगे हुए थे उन टावर्स में केवल Jio के ही एंटीना नहीं थे, बल्कि वोडा आइडिया के भी एंटीना थे, एयरटेल के भी एंटीना थे और बीएसएनएल जैसी जो दूसरी कंपनियां हैं उनके भी एंटीना उन पर लगे हुए थे और उन सभी के ख-, खराब होने की वजह से या काम न करने की स्थिति में जो स्थानीय लोग थे उनका जो संचार का एक व्यवस्था थी वो पूरी तरीके से चरमरा गई। हालांकि अब उनमें से कुछ टावर्स की मरम्मत कर ली गई है और पंजाब पुलिस के द्वारा जैसा कि मुख्यमंत्री ने निर्देश दिया, फिर अब इनको सिक्योरिटी उपलब्ध कराई जा रही है। लेकिन सवाल ये उठता है कि NDTV जैसे चैनल या रवीश टाइप के बकैत ये दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि अगर इन कानूनों को वापस नहीं लिया गया तो अदानी अंबानी जैसे बड़े-बड़े उद्योगपति, पतंजलि जैसे जो कंपनियां हैं वो किसानों की जमीनों को हड़प लेंगी और मनमर्जी की फसल बोने के लिए उनको मजबूर कर देंगी, जबकि इसका आश्वासन देश के प्रधानमंत्री पहले दे चुके हैं। देश के प्रधानमंत्री ने जिस तरीके से सरल भाषा में देश के लोगों की भाषा में उन कानूनों को समझाने की कोशिश की और ये बताने की कोशिश की कि इन कानूनों में ये प्रावधान है कि अगर किसान किसी कंपनी या किसी पार्टनर के साथ में कॉन्ट्रैक्ट करता है खेती का, तो किसी भी हालत में अगर किसान को प्राकृतिक आपदा की वजह से उपज नहीं होती है तो इसका खामियाजा किसान को नहीं भुगतना पड़ेगा, बल्कि उस कंपनी को ही किसान को मुआवजा देना पड़ेगा। कंपनी अगर बीच में कॉन्ट्रैक्ट तोड़ती है तब भी किसान का फायदा है, जबकि कॉन्ट्रैक्ट लॉ के तहत दोनों ही जो पार्टियां होती हैं ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के लिए बराबर की जिम्मेदार होती हैं। जो कॉन्ट्रैक्ट तोड़ता है उसको हर्जाना देना पड़ता है, लेकिन यहाँ उल्टा है, किसान के साथ में अगर कॉन्ट्रैक्ट है, किसान अपनी तरफ से कॉन्ट्रैक्ट तोड़ता है तो किसान पर जुर्माना नहीं होगा, लेकिन अगर जो दूसरा पक्ष है वो तोड़ता है तो उससे कंपेंसेशन किसान को देना पड़ेगा। ये कितना बड़ा फायदा है, इसका जिक्र प्रधानमंत्री ने किया। उन्होंने आगे बताया कि मंडियों को लेकर जो भ्रम फैलाया गया है वो भी गलत है और मंडियां न तो बंद की जा रही है ना एमएसपी खत्म किया जा रहा है। उसके बावजूद इस तरीके का भ्रम फैलाने की कोशिश की जा रही है, लोगों को भ्रमित करने की, खासकर किसानों को या जो लोग वहां बैठे हुए हैं उनको भ्रमित करने की कोशिश की जा रही है। और दूसरी तरफ सरकार की कोशिश ये है कि पूरे देश के किसानों को जागरूक किया जाए। इस कड़ी में तमाम जो अन्य प्रदेशों के किसान हैं वो जागरूक हो भी रहे हैं और इसी का नतीजा है कि देश के गृह मंत्री और प्रधानमंत्री का आभार व्यक्त करते हुए वो कृषि मंत्री को समर्थन देते हुए नजर आ रहे हैं। और कृषि मंत्री के पास ऐसे तमाम संगठनों के अब तक समर्थन पत्र आ चुके हैं, तमाम डेलीगेशंस मिल चुके हैं। इसको लेकर भी सवाल उठे कि ये सरकार द्वारा प्रायोजित है, सरकार अपनी तरफ से ऐसे लोगों को बुला रही है और उन्हें किसान नेता बताने की कोशिश कर रही है। इसको लेकर कृषि मंत्री ने सफाई भी दी और उन्होंने कहा कि अगर मैं कृषि मंत्री हूं तो मेरा ये कर्तव्य बनता है कि मैं जो प्रदर्शन करने वाले, विरोध करने वाले किसान हैं उनसे भी मिलूं और जो समर्थन करने वाले हैं, जो इन कानूनों से खुश हैं, उनसे भी मिलूं। लेकिन इससे NDTV जैसे चैनलों को और रवीश टाइप के बकैत प्रपंचकारों को दिक्कत होती है और उन्हें ये लगता है कि ये सब गोदी मीडिया कर रहा है, ये सब गोदी मीडिया के माध्यम से किसानों को बदनाम करने के लिए किया जा रहा है। और बार बार एक बात कही जाती है कि अगर Modi सरकार के खिलाफ मुस्लिम प्रदर्शन करते हैं तो उन्हें आतंकवादी बता दिया जाता है, युवा प्रदर्शन करते हैं तो अर्बन नक्सली बता दिया जाता है और किसान प्रदर्शन करते हैं तो खालिस्तानी बता दिया जाता है। जबकि ये लोग भूल जाते हैं कि ये खालिस्तान वाली बात Congress के नेताओं ने ही सबसे पहले कही थी। Congress के नेता रवनीत बिट्टू ने ही कहा था कि इस पूरे के पूरे किसान आंदोलन को खालिस्तान समर्थक लोगों ने हाईजैक कर लिया है। और जहां तक आतंकवादियों वाली बात है तो जो शाहीन बाग का पूरा प्रदर्शन हुआ था उसमें पीएफआई की जो भूमिका थी वो किसी से छुपी नहीं है। विदेशों से फंडिंग लेकर पीएफआई ने जिस तरीके से शाहीन बाग के माध्यम से Delhi को दंगों की आग में झोंका, ये सीधे तौर पर आतंकवादी गतिविधियां ही थी।
और इसका कोई बचाव करता है तो आप समझ जाइए कि वो या तो NDTV हो सकता है या उसका पत्रकार रूपी बकैत प्रपंचकारी रवीश कुमार टाइप का कोई बहरूपिया हो सकता है। तो जो सच नहीं बोलेगा, सिर्फ और सिर्फ वामपंथी विचारधारा को आगे बढ़ाने की कोशिश करेगा, चाहे इसका नुकसान पूरे देश को उठाना पड़े, चाहे इसका नुकसान हर व्यक्ति को उठाना पड़े, लेकिन वामपंथियों की एक सोच होती है और उसी सोच को वो पिछले कई सौ सालों से ढोते हुए नजर आ रहे हैं और उस सोच का खामियाजा तमाम देशों की जनता को भुगतना पड़ा है। उनकी कोशिश ये है कि भारत में भी वामपंथ का प्रसार किया जाए, लेकिन उनकी तमाम कोशिशों के बावजूद ये जो सनातनी परंपरा का देश है, इसमें वामपंथ कभी भी अपनी जड़ें नहीं जमा पाया। एक दो राज्य में इसकी सरकारें जरूर रही, लेकिन धीरे धीरे करके देश से वामपंथ का जनाजा उठता जा रहा है। यही दर्द है जिसे रवीश पांडे उर्फ बकैत कुमार उर्फ रवीश कुमार छुपाने की कोशिश करता है, NDTV छुपाने की कोशिश करता है और ऐसा करने के लिए अदानी अंबानी को निशाना बनाता है, कभी रामदेव को निशाना बनाता है और कभी पूरे के पूरे जो दूसरे लोग हैं मीडिया के, उनको गोदी मीडिया का ठप्पा लगाकर अपने विरोध में खड़ा कर देता है और ये कहता है कि ये जो लोग हैं ये किसान विरोधी हैं और अकेला NDTV और रवीश कुमार टाइप के प्रपंचकारी ही उनके हितैषी हैं। जय हिंद, जय भारत।